हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका training officer computer operator and programming assistant की पोस्ट के लिए डेडिकेटेड इस वीडियो सीरीज के दसवें एपिसोड में। आज हम पढ़ने वाले हैं HTML। अगर आप सबने पूरा प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा उन सभी वीडियोस को देख लें, क्योंकि वो सभी आपके computer के फंडामेंटल्स को तैयार करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और बात करते हैं HTML की। सबसे पहले हम देखते हैं देखते हैं HTML का फुल फॉर्म क्या होता है। HTML का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ठीक है, अब अब ये HTML को समझने के लिए हमें इसके एक एक वर्ड को समझना होगा। हाइपर क्या होता है? एक्चुअली में हाइपर का मीनिंग तो अलग ही होता है, जब कोई गुस्से में हो जाए उसे कहते हैं हाइपर हो गए, लेकिन यहाँ पर हम दो को एक साथ देखेंगे। हाइपर टेक्स्ट, दो वर्ड्स को एक साथ देखेंगे। हाइपर टेक्स्ट क्या होता है? देखिए आपके पास दो टेक्स्ट, आप देखिए आपके पास देखिए टेक्स्ट किसे कहते हैं पहले आप समझो। अगर हम कुछ भी लिख दें उसे टेक्स्ट कहते हैं, रिटन फॉर्म में जो चीजें होती हैं उसे टेक्स्ट कहते हैं। ठीक है, अब अगर आपका जो टेक्स्ट है वो इंटरनेट पे रहे या वेब पेजेस पे रहे या आपस में कनेक्टेड रहे तो ऐसे टेक्स्ट को हाइपर टेक्स्ट कहते हैं। बात समझ में आई आपको? यानी कि वेब वेबसाइट पे जितने भी टेक्स्ट मौजूद हैं वो सब हाइपर टेक्स्ट हैं। क्यों? क्योंकि वो वेब पे हैं, ऑनलाइन है, हाइपर है, है ना, समझ में आ रहा होगा। क्योंकि वो ऑनलाइन है इसलिए ये हाइपर वर्ड इसलिए जोड़ा गया है, ऑनलाइन के लिए हाइपर। तो ऐसे टेक्स्ट जो ऑनलाइन होते हैं, वेब पेजेस पे होते हैं, उन सभी टेक्स्ट को हम हाइपर टेक्स्ट कहते हैं। यानी कि किसी भी वेबसाइट पे आप जितनी भी चीज़ें देखते हो टेक्स्ट के फॉर्म में, वो सब के सब हाइपर टेक्स्ट हैं। अब आ, अब बात करते हैं मार्कअप की। मार्कअप क्या होता है? जब आप किसी चीज़ के स्ट्रक्चर को आ, किसी सिंबल के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं, आप बताते हैं कि जैसे मान लो आप आपने एक एक आ, कोई डॉक्यूमेंट बनाया, उसमें आपने कुछ पॉइंट्स नोट किए, तो इसे लगाया वन टू थ्री फोर ऐसे आपने लिखा और यहाँ पे लिख दिया टॉपिक्स। तो इसको देख के समझ में आ रहा है कि ये इसका हेडिंग है और इस हेडिंग के अंदर इतने इतने चीजें, इतने पॉइंट्स नोटेड हैं, राइट। आपको देख के ही समझ में आ रहा है कि ये सब पॉइंट्स हैं, पांच पॉइंट्स हैं और ये इसका टॉपिक है, राइट। तो उसी तरीके से इसको हम कहते हैं मार्किंग अप करना। इसको देख के ये वन टू थ्री मार्कअप कर रहा है, इससे हम समझ रहे हैं कि इसमें कुछ विशेष तरीके का स्टाइलिंग किया गया, फॉर्मेटिंग किया गया है। तो जब हम वेब पेजेस के पे, जब हम वेब तो जब हम तो जब हम वेब पेजेस पे अवेलेबल टेक्स्ट की मार्किंग करें, हम उसके स्ट्रक्चर को डिफाइन करें, ऐसे लैंग्वेज को हम कहेंगे HTML, ठीक है। चलिए, हमने HTML का फुल फॉर्म जान लिया। हम जान गए कि HTML को कहते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसका फुल फॉर्म, ठीक है। और हम ये भी जान गए कि HTML क्या करता है। HTML मार्कअप करता है वेब पेजेस का, यानी कि वेब पेजेस में कौन सी चीज़ पैराग्राफ है, कौन सी चीज़ लिस्ट है, कौन सी चीज़ हेडिंग है, कौन सी चीज़ टाइटल है, ये सब चीज़ें बताता कौन है, HTML। तो एक तरीके से आप ये भी समझ लो कि जो हमारे वेब ब्राउजर्स हैं, हम वेब पेज किस में खोलते हैं, वेब ब्राउजर में। वेब ब्राउजर अगर नहीं हो तो हम वेब पेजेस को देख भी नहीं पाएंगे। तो जो वेब ब्राउजर हैं वो, वो क्या करते हैं, वो कुछ करते नहीं, वो HTML को समझते हैं बस। यानी कि HTML में अगर कोई डॉक्यूमेंट लिखा है तो उसको कौन समझ पाता है, उसको केवल वेब ब्राउजर समझ पाता है, हम आप नहीं समझ पाएंगे। मतलब हम आप समझ नहीं पाएंगे मीन्स कि वो हम लोगों के लिए बना ही नहीं है, है ना, वो बना है वेब ब्राउजर के लिए। HTML में हम जितने जो भी पेज लिखेंगे या जो भी स्ट्रक्चर बनाएंगे वो वेब पेजेस के लिए ही सॉरी, वो ब्राउजर के लिए ही बनाते हैं। ब्राउजर उन HTML files को रीड कर सकता है और समझ सकता है कि कैस इस कोड से क्या स्टाइलिंग जनरेट करनी है, और वो उस तरीके का पेज आपके सामने, उस तरीके का टेक्स्ट आपके सामने रख देता है, ठीक है। तो HTML, आ, हम समझ गए कि क्या है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि HTML किसका सबसेट है, किसका सबसेट है। सबसेट कैसा होता है कि कोई एक बड़ी सी चीज है, एक महासागर है और उसमें एक नदी है, तो हम कह सकते हैं कि ये जो नदी है ये महासागर का एक सबसेट है और ये जो महासागर है ये नदी का सुपरसेट है, है ना। देखो दो वर्ड है, सबसेट ये होता है छोटे छोटे को बताने के लिए कि कोई चीज उसी के अंदर है, उसी के अंदर निहित है, उसे कहते हैं सबसेट। और एक होता है सुपरसेट। सुपरसेट का मतलब होता है कोई चीज जब किसी दूसरे को पूरी तरह से आच्छादित किए हुए हो, पूरी तरह से कवर अप किए हुए, तो उसे कहते हैं सुपरसेट। तो ये हमारा HTML है। हम कह सकते हैं कि HTML किसका सबसेट है, वो है SGML का, यानी कि HTML SGML का सबसेट है, है ना, लेकिन SGML HTML का सुपरसेट है। तो दोन, दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि HTML किसका सबसेट है, तो हम लिखेंगे SGML। और ऐसे भी पूछा जा सकता है कि HTML का सुपरसेट कौन है, वो है SGML। और SGML का भी फुल फॉर्म आप देख लीजिए जरा, इसको कहते हैं स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड ए है ये, स्टैंडर्ड जनरलाइज्ड मार्कअप लैंग्वेज। ये SGML क्या करता है, SGML एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है जो कि हर मार्कअप लैंग्वेज के पास होना चाहिए, है ना। अब इसी के स्टैंडर्ड को यूज करके डिफरेंट डिफरेंट मार्कअप लैंग्वेज बने हैं। जैसे एक XML भी होता है, XML, है ना, हमारे शायद सिलेबस में नहीं है ये, बट इसका भी फुल फॉर्म आप जान लो, इसको कहते हैं एक्सटेंसिबल, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, ये भी HTML से ही बना है। तो HTML क्या है, ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे मार्कअप लैंग्वेजेस का सब सुपर सेट है, है ना। तो HTML एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है जिसका यूज करके अलग-अलग डिफरेंट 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 टास्क के लिए मार्कअप लैंग्वेजेस बनते हैं। जैसे HTML web pages के लिए बना है, XML, अ, नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स के लिए बना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं HTML के वर्जन की। हर जान सॉफ्टवेयर की वर्ल्ड में हर चीज़ का एक वर्जन होता है, आपको पता होगा, आप ऐप यूज़ करते हैं मोबाइल में, आप देखते हैं नए वर्जन आते रहते हैं। तो HTML शुरू हुआ था 1.0 से, इसका फर्स्ट वर्जन था 1.0, है ना। 2000 में इसका वर्जन आया था HTML X, X H T M L, sorry, X H T M L आया था, और उसके पहले तक 4.0 तक ही आ चुका था। हालांकि ये सब पॉपुलर नहीं हुए थे। HTML 1 के बाद आया 2.0, 2.0 ही चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा। उसके बाद उसमें विकास हो गया, 4.0 आया, लेकिन इसका यूज नहीं हुआ कभी, है ना। उसके बाद एक्स एच टी एम एल आया, फिर एक्स एच टी एम एल को हटा के अभी जो चल रहा है वो है H T M L five point zero, H T M L five point zero. इसको normally H T M L five भी कहा जाता है। अभी चल रहा है HTML 5। अभी जो लेटेस्ट HTML का वर्जन है वो कौन है, HTML 5, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। हम जान गए कि HTML का लेटेस्ट वर्जन क्या है, HTML 5। अब देखिए HTML document मैंने हेडिंग डाला है। HTML documents क्या मतलब है, जब भी हम HTML का यूज करके कोई फाइल बनाएंगे उसे हम कहेंगे HTML document, या इसी HTML document को हम कह सकते हैं कि ये एक वेब पेज है। हर HTML document एक वेब पेज होता है, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूं HTML का प्रयोग ही वेब पेजेस क्रिएट करने के लिए होता है। तो आप अगर एक HTML document बना रहे हैं, इसका मतलब है कि वो एक वेब पेज है, और उसको कौन, कौन डिस्प्ले कर सकता है, ब्राउजर, केवल ब्राउजर, ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए अब हम देखते हैं कि HTML web pages को बनाता कैसे, क्या इसके पास है जिसके थ्रू ये स्ट्रक्चर करता है, वेब पेजेस को फॉर्मेट करता है। तो HTML के पास है कुछ एलिमेंट्स। क्या है, एलिमेंट्स। इन एलिमेंट्स को हम टैग्स भी कहते हैं। कई बार आपने सुन, सुना होगा HTML tag, है ना, या HTML element. आपने नहीं भी सुना होगा तो अभी सुन लीजिए कि HTML के पास और कुछ भी नहीं है, HTML के पास कुछ कलेक्शन ऑफ एलिमेंट्स हैं या एलिमेंट कलेक्शन ऑफ टैग्स हैं। इन्हीं टैग्स या एलिमेंट्स की मदद से वो, अ, वेब पेजेस को डिजाइन करता है, वेब पेजेस को क्रिएट करता है, ठीक है। अब हम जरा एक नजर देख डाल देते हैं इन एलिमेंट्स पर, कौन-कौन से ये एलिमेंट्स HTML के पास हैं। देखिए ये एक आपके सामने एक लिस्ट ऑफ टैग्स है जो HTML में प्रयोग होता है, ठीक है। देखो आप, ये सारे के सारे जो हैं ये प्रयोग किए जाते हैं HTML में। अगर एक बार आप ध्यान से नज़र रख डाल लीजिए, और अगर आपको प्रॉब्लम हो रही हो तो इस पर इसको आप पॉज करके भी देख लेना। मैं एक नज़र बस आपको दिला देता हूँ। ये आपके दिमाग में होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि इनमें से कौन HTML में प्रयोग नहीं होता, तो अगर इसमें से कोई एक नहीं है तो वो नहीं प्रयोग होगा ना, ये आपको दिमाग में रखना होगा। इसमें से मुख्य मुख्य का यूज मैं आपको बता दूंगा, महत्वपूर्ण का, ठीक है, क्लियर है? तो इसको आप देख लेना। अब हम चलते हैं, जरा समझते हैं कि कैसे HTML का एक HTML एक वेब पेज बनाता है। How to write a HTML document. देखिए, सबसे पहली बात कि एक चीज आपको यहाँ पे समझना होगा कि जब भी हम एक HTML document बनाते हैं तो आपको नोटपैड का प्रयोग करना होता है। नोटपैड, नोटपैड, ठीक है, आपके हर computer में एक नोटपैड होता है, ठीक है। अब क्या होता है कि जब हम HTML में programming कर रहे होते हैं, नोटपैड में बना रहे होते हैं, तो नोटपैड में कोई फॉर्मेटिंग या कोई कोई नोटपैड एक बहुत ही सिंपल यूटिलिटी प्रोग्राम है विंडोज़ के पास। उसमें आप नॉर्मली बस कुछ चीज़ टाइप ही कर सकते हो, उसमें ना तो कोई फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, ना तो वो कोई सजेशन देता है, ना तो वो कर, ना तो वो कोई करेक्शन देता है। तो अभी आप जब दो चार लाइनें HTML के लिख रहे हैं तब तक के लिए नोटपैड ठीक होता है, लेकिन जब आप बड़े बड़े वेब पेजेस HTML के थ्रू बनाने लगते हैं तब आपको ज़रूरत पड़ती है कि कोई एडवांस आपके पास नोटपैड जैसा चीज़ हो जो आपको सजेस्ट भी करे चीज़ें। जैसे आप एक चीज, एक टैग लिखने की शुरू किए तो वो बताए कि ये टैग लिखना चाहते हैं, ये टैग लिखना चाहते हैं, आपको सजेस्ट करे, आपको सपोर्ट करे, है ना, तुरंत आपको उसका वेब पेज का रिजल्ट भी आपको दिखाने लगे। तो ऐसी चीज़ें, ऐसे सॉफ्टवेयर्स जो आपको HTML code को लिखने में मदद करते हैं उन्हें कहते हैं एडिटर्स। क्या कहते हैं? एडिटर, या कहते हैं कोड एडिटर, जिसमें आप कोड या HTML के कोड को एडिट कर पाएं उसे हम कहते हैं कोड एडिटर। ये क्या होता है? कोड एडिटर एक सॉफ्टवेयर होता है, और जाहिर सी बात है अगर सॉफ्टवेयर है तो किस टाइप का सिस्टम सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में से कोई कोई एक होगा। ये होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, क्योंकि एक पर्टिकुलर काम कर रहा है, है ना, ये ऑपरेटिंग एक सिस्टम को चलाने में मदद नहीं कर रहा है, ये केवल कुछ अपना काम कर रहा है जिसका काम है कोड को एडिट करना। तो हम एक कोड एडिटर यहाँ यूज करेंगे जिसका नाम है वी एस कोड। ये कोड एडिटर है माइक्रोसॉफ्ट का, विजुअल स्टूडियो कोड, हम इसका प्रयोग करेंगे फिलहाल के लिए। बट आपको मैं ये इसलिए अभी ये बताया कि जो हम कोड लिखेंगे वो किसी न किसी कोड एडिटर में लिखेंगे। अगर आपके पास कोई कोड एडिटर नहीं है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, नोटपैड में भी इसका प्रोग्राम लिखा जा सकता है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ऐसा भी पूछा जा सकता है कि हम HTML का प्रोग्राम कहाँ लिख सकते हैं, और उसमें एक ऑप्शन होगा नोटपैड, और बाकी सब कुछ और हो, अलग अलग हो, एम एस वर्ड है सब, एम एस वर्ड में HTML का कोड नहीं लिखा जाता, ठीक है, तो आपको उसमें चुनना होगा नोटपैड, ठीक है। तो अब आपने क्या किया, नोटपैड खोला, नोटपैड अपने computer में, उसमें HTML के कुछ कोड्स लिखे। कोड्स क्या लिखने हैं वो मैं बताऊंगा। कोड्स लिखे और इसको सेव किया। जब सेव आप करोगे तो आपने इसका नाम दिया सपोज ए बी सी, और आपको डॉट के बाद A B C dot H T M L जरूर देना होगा। इसका एक्सटेंशन हर फाइल का, हर फाइल का कंप्यूटर में एक एक्सटेंशन होता है जिससे पता लगता है कि किस टाइप का फाइल है। तो आपको HTML के फाइल को डॉट HTML नाम से स्टोर करना होगा, मतलब उसका एक्सटेंशन डॉट के बाद वाला जो पार्ट है वो डॉट HTML ही होना चाहिए। कहीं कहीं आप डॉट एच टी एम भी देखोगे, ये भी चलता है। डॉट एच टी एम या डॉट एच टी एम एल दोनों ही सही है, ठीक है। तो आपका फाइल का नाम हमेशा क्या होना चाहिए, डॉट एच टी एम एल। इसके पहले आप कुछ भी नाम दे दो, ठीक है। चलिए अब हम समझते हैं जरा, पहले मैं यहां लिख के आपको बताता हूं कि कहां क्या चीजें जरूरी हैं, उसके बाद मैं इसका एक लाइव प्रोग्राम भी आपको दिखाऊंगा। देखिए HTML का जो टैग्स हैं, आपने अगर टैग्स को ध्यान से देखा होगा तो हर टैग में ऐसे लगा था, जैसे, जैसे एक टैग है आई, स्मॉल आई, ऐसे तो ऐसे रहता, हर टैग में ऐसा कुछ ना कुछ ऐसे लगा रहेगा, है ना, राइट एंगल और लेफ्ट एंगल दोनों लगा रहेगा, ठीक है। तो आप एक चीज तो यहीं से नोट कर लो कि हर, जब भी एक टैग लिखोगे आप तो इन दोनों राइट एंगल और लेफ्ट एंगल के बीच ही लिखोगे, इसके बिना कोई भी टैग नहीं लिखा जाएगा। यही सिंबल बताता है कि हम ये टैग लिख रहे हैं या ये, ये एलिमेंट है, ये टेक्स्ट का पार्ट नहीं है, ये केवल फॉर्मेटिंग के लिए हुआ है। इसी को लिखना मार्कअप कहलाता है, ठीक है। तो किसी भी HTML डॉक्यूमेंट को लिखने, लिखते समय सो सबसे पहला टैग लिखना होता है वो होता है डॉक टाइप। डॉक टाइप ये वाला टैग ये बताता है कि ये जो डॉक्यूमेंट आप लिख रहे हैं ये किस टाइप का है। डॉक टाइप से ही पता चल रहा है, डॉक्यूमेंट टाइप। जब भी आप कोई एक HTML डॉक्यूमेंट लिखते हैं तो उसमें जो सबसे पहला कोड होता है जो उसके टाइप को बताता है वो होता है डॉक टाइप। तो जब पहले H T M L one, H T M L का वर्जन 1 था, 2 था, इस समय डॉक टाइप के बाद ना एक, एक बहुत बड़ा वैल्यू देना पड़ता था, बहुत बड़ी एक स्ट्रिंग लिखनी पड़ती थी, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा एक लिंक विंक करके कुछ, वो इस उससे ये पता चलता था कि ये एक H T M L version 1.0 का डॉक्यूमेंट है या वर्जन 2.0 का डॉक्यूमेंट है। लेकिन जब से HTML 5 आया है तब से इसको एकदम सिंपल बना दिया गया। आपको बस ये लिखना होता है डॉक टाइप लिख के और उसके बाद एक स्पेस देके आपको लिखना होता है H T M L, doc type H T M L। इससे पता चल जाता है कि ये जो डॉक्यूमेंट अब आगे आने वाला है या ये जो डॉक्यूमेंट है वो HTML डॉक्यूमेंट है। क्लियर है? अगला जो टैग है HTML में वो जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है HTML। सबसे पहला टैग आपको लिखना होता है HTML, ठीक है। अच्छा एक चीज और समझ लो आप यहाँ पे, जब भी आप कोई टैग लिखोगे, जैसे बी एक टैग है, बी लिखोगे तो इसको क्लोज भी करना पड़ता है। तो ये जो टैग है ये ओपनिंग टैग है और इसी टैग को क्लोज करना हो तो हम ऐसे लिखते हैं, ये क्लोजिंग टैग है। देखो क्लोजिंग टैग में क्या होता है, इस जो है ये राइट एंगल के जस्ट बाद ये एक स्लैश लगाना पड़ता है, उसके बाद फिर वही टैग का नाम, जैसे बी हमने दिया तो बी, जैसे हमें ए एक टैग है, ए, ए को ये ओपनिंग टैग है, इसको क्लोज करना है तो ये ये क्लोज हो गया। और इसके बीच में हम वो वो चीज़ें लिखते हैं जिसको हमें फॉर्मेट करना है इस टैग का यूज करके, ठीक है। तो HTML tag opening tag है ये, जाहिर सी बात है, तो इसको क्लोज भी करना होगा। तो हम इस, हम जितने भी HTML में डॉक्यूमेंट्स मतलब कंटेंट्स लिखते हैं वो इन्हीं दो इस HTML tag में ही लिखते हैं। तो HTML tag close भी होगा, तो यहाँ पे HTML tag ऐसे क्लोज हो जाता है क्योंकि इसके बीच में हमें बहुत सारी चीज़ें लिखनी है, ठीक है, क्लोज हो गया। उसके बाद HTML tag का जो दूसरा इसके अंदर टैग आता है वो है हेड, H E A D, head. तो जाहिर सी बात है हेड बंद भी होगा तो हेड क्लोज भी होता है ऐसे। हेड के अंदर हेड क्लोज हुआ, इसके अंदर बहुत सारे टैग अवेलेबल हैं, बहुत सारे हम देखेंगे क्या क्या अवेलेबल है। उस टैग में हम वो इंफॉर्मेशन देते हैं, मतलब हेड के अंदर वो फाइल होती, वो चीजें, वो इंफॉर्मेशन होती हैं जो उस वेब पेज के बारे में या उस HTML डॉक्यूमेंट के बारे में बताती हैं, ठीक है। उस वेब पेज के बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो इस हेड के अंदर रखा जाता है। दूसरी बात, हेड के अंदर जो भी चीज आप लिखोगे वो प्रिंट नहीं होगा, यानी कि वो वो डिस्प्ले नहीं होगा वेब पेज में। डिस्प्ले में कौन होगा, वो जो आप बॉडी बॉडी टैग के अंदर लिखोगे, B Y D Y body, और ये बॉडी फिर क्लोज भी होगा, बॉडी ऐसे क्लोज हो गया, ठीक है। इसके अंदर जो कुछ भी आप लिखोगे वो क्या होगा, वो डिस्प्ले होगा कंप्यूटर पे। तो आप एक ध्यान से देखिए, एक HTML डॉक्यूमेंट जो भी होगा उसका ये एक नॉमिनल स्ट्रक्चर है और ये स्ट्रक्चर हमेशा होना ही चाहिए। पहला first line doc type define करेगा, वो नॉर्मल होगा HTML, ये HTML5 वर्जन को बताता है। उसके बाद HTML टैग शुरू होगा, उसके अंदर हेड टैग होगा और हेड टैग ओपनिंग क्लोज के अंदर आप जितने भी इंफॉर्मेशन जो आप इस डॉक्यूमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं वो यहाँ दे सकते हैं। इसका कोई भी कंटेंट, इसके बीच का कोई भी कंटेंट प्रिंट नहीं होगा। और उसके बाद आप हेड को बंद करने के बाद आप बॉडी शुरू करते हैं और बॉडी के में के बीच में जो कुछ भी आप लिखोगे वो आपके डिस्प्ले होगा कहाँ, वेब पेज पे। और बॉडी जब खत्म हो जाती है उसके बाद HTML भी बंद हो जाता है। यानी कि HTML के अंदर दो पार्ट होते हैं, एक हेड सेक्शन, एक बॉडी सेक्शन। हेड सेक्शन में हम डॉक्यूमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन डालते हैं और बॉडी सेक्शन में हम वो चीज़ें डालते हैं जो जो हमें डिस्प्ले करना है वेब पेज पे। चलिए अब हम इसका एक लाइव एग्जाम्पल देख, देखते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, मैंने ये वी एस कोड एडिटर खोल रखा है। यहाँ पर मैं एक नया अभी फाइल बनाने वाला हूँ, न्यू फाइल है ना। इसका नाम दूंगा मैं एग्जाम्पल डॉट HTML, ठीक है, क्योंकि HTML फाइल है तो उसका एक्सटेंशन डॉट HTML होना चाहिए। अब ये मुझे बोल रहा है यहाँ कोड लिखने को, तो जैसा कि हमने बात की, सबसे पहला हमारा लाइन होगा doc type, D O C T Y P E. ये डॉक टाइप जो है वो कैपिटल स्मॉल कभी भी कैसे भी लिख सकते हैं। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, HTML। ये बता रहा है कि ये HTML टाइप का डॉक्यूमेंट है। उसके बाद हमारा जो सबसे इम्पॉर्टेंट टैग है वो है HTML, ये टैग है, देखो अब टैग को हमेशा ऐसा ही लिखा जाता है। और अपने आप एडिटर, देखिए मैं बात कर रहा था ना एडिटर की, स्मार्ट एडिटर्स ऐसा ही होते हैं, वो अपने आप उसने उसका क्लोजिंग टैग लगा दिया क्योंकि इसकी ज़रूरत पड़ेगी। मैं इंटर करके इसको नीचे कर दे रहा हूँ ताकि मैं इसके बीच में चीज़ें लिख सकूँ, क्योंकि मेरा HTML के बारे में हर चीज़ इसी के इन दो टैग के बीच ही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मैं ये शो करने के लिए कि मैं HTML tag के अंदर लिख रहा हूँ, मैंने एक टैब दिया। उसके बाद मैं आपको मालूम है HTML जो डॉक्यूमेंट है हम डिफाइन करते हैं HTML tag के थ्रू, उसके दो पार्ट होते हैं, एक हेड, हेड में इंफॉर्मेशन रहेगी पेज के बारे में, और बॉडी, बॉडी में कंटेंट रहेगा जो हम शो करेंगे। तो हेड पहले मैं बनाता हूँ, हेड, इसका क्लोजिंग टैग अपने आप क्रिएट हो गया, आप क्रिएट कर भी सकते हैं, अगर आप नोटपैड में बनाएंगे तो आपको बनाना पड़ेगा। क्लोजिंग टैग देखो कैसे लिखा हुआ है ना, ये आपको ध्यान देना होगा। टैग वही रहता है, बस इसके आगे ये लगा दिया जाता है, इसका मतलब ये क्लोजिंग टैग है। और इस हेड टैग के अंदर मैं एक टैग यूज़ कर रहा हूँ, टाइटल। टाइटल टैग जो मैंने लिस्ट दिखाया था, अगर आप वीडियो को पीछे ले जाकर देखेंगे तो वहाँ मिलेगा। टाइटल टैग क्या करता है, ये डॉक्यूमेंट यानी कि आपके वेब पेज का टाइटल बनाता है। जैसे मैंने यहाँ पे टाइटल दिया welcome, या फिर welcome नहीं, इसको लिखता हूँ मैं फर्स्ट वेब पेज, ठीक है। बस हेड के लिए, हेड पे इतनी अब चर्चा नहीं करते हैं, अब हेड को छोड़ते हैं, हेड बंद हो गया, क्लोज हो गया। अब हम बॉडी टैग की बात करते हैं। बॉडी देखिए, बॉडी भी क्लोज हो गया। अब हम यहाँ से ये स्पेस हटा देंगे, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। बॉडी के तुरंत बाद HTML बंद हो जाएगा। इस बॉडी के अंदर हम चाहे जितनी भी चीज़ें लिखें वो सब शो होगी। ये वाली जो चीज़ है, हेड के अंदर जो चीज़ें होती हैं वो शो नहीं होती वेब पेज पे। वेब पेज पे वही चीज़ शो होती है जो बॉडी के अंदर हो। बॉडी के अंदर मैं कुछ भी एक चीज़ लिख देता हूँ, this is my first web page, ठीक है। मैंने कुछ कोई टैग खाली बॉडी टैग के अंदर डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है। अब मैं इसको सेव कर रहा हूँ, सेव हो गया। ये HTML folder है, आप देखेंगे कि ये HTML file बन चुका है, बन चुका है। अगर हम मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा तो ये अपने आप एक वेब ब्राउज़र में खुलेगा जो कि एज है फिलहाल के लिए, और इसने देखे यहाँ पर ये शो कर दिया, this is my first web page, ठीक है। समझ में आई आपको? ये HTML document का बेसिक बनावट है, ठीक। अब अब इसमें क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है? क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि HTML tag का डॉक टाइप, HTML5 का डॉक टाइप क्या है। दूसरा पूछा जा सकता है कि हम किसी वेब पेज में टाइटल कैसे, टाइटल आपने देखा नहीं, देखिए टाइटल कैसे डिफाइन करते हैं। ये जो देखिए ऊपर, ऊपर यहाँ पे ऊपर ये वेब फर्स्ट वेब पे लिखा हुआ आ रहा है ना, नहीं अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, ये देखिए ये आपको ऊपर फर्स्ट वेब पेज दिखा रहा है, ये टाइटल है जो हमने यहाँ पे टाइटल दिया इसको, जो हमने यहाँ पे इसको टाइटल दिया ना, ये वहाँ दिखा आता है, ठीक है। तो आप यहाँ से समझ जाइए कि टाइटल जब भी कोई, जब भी आप कोई वेब पेज देखते हो तो टाइटल वो हेड टैग, उसके हेड के अंदर और टाइटल टैग के अंदर हम जो लिखा रहता है वही यहाँ पर दिखता है, ठीक है। <clears throat> चलिए अब हम अपने और क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, पूछा जा सकता है कि इस टैग से क्या होता है, उस टैग से क्या होता है, या ये टैग करने के, ये, ये काम करने के लिए हम कौन सा टैग प्रयोग करते हैं, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन मैंने देखा था कि न्यू लाइन इंटर करने के लिए हम HTML में कौन सा टैग प्रयोग करते हैं। तो वहाँ तक समझने से पहले आप कुछ इंपॉर्टेंट टैग्स को जान लीजिए। जैसे HTML के पास छह तरीके के हेडिंग टैग हैं, जैसे एच वन, एच वन है। एच वन क्या करता है, देखिए मैं ये इस टेक्स्ट को जो मैंने पहले एकदम बिना किसी टैग के रखा था, अब मैं क्या करता हूँ इस एच वन के अंदर रखता हूँ, ठीक है। अब यही टैग, यही सेम चीज मैं छह बार लिखता हूँ, ठीक है। और इसकी जो एच वन एच टू है वो मैं बदल, रुक जाओ, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं करता, इसको कॉपी किया, इन सबको हटाया, यहाँ पे मैं एच टू क्रिएट करता हूँ, एच टू, ठीक है, next H three, next H four, next H five, next H six. अब देखो इससे क्या होता है, पहले आप देखो फिर सब मैंने इसको सेव किया और मैं इसी वेब ब्राउजर में गया और इसको रीलोड किया। देखो आप क्या हुआ, आप देख रहे हो एच वन सबसे पहले लिखा था, ये सबसे बड़ा प्रिंट हुआ, एच टू उससे छोटा, उससे छोटा है, मतलब छह तरीके के हेडिंग हमारे पास HTML में है। और छह का काम क्या है, सबसे जो हैवी, सबसे जो वेट वाला हेडिंग होता है वो है एच वन, और एच सिक्स तक क्या होते हैं उसकी वेट कम होते जाती है, है ना। तो छह तरीके की हेडिंग प्रोवाइड कराता है कौन। तो कई बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि एच सबसे बड़ा या सबसे हैवी हेड हेडर कौन है, और उसमें एच वन रहेगा, एच थ्री रहेगा, एच फाइव रहेगा, एच सिक्स रहेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि एच वन सबसे हैवी हेडिंग जनरेट करता है। तो ये था हेडिंग, ठीक है। हेडिंग के अलावा आप क्या यूज कर सकते हैं, जैसे आपको मान लो मैंने यहाँ पर एक लाइन दे दिया ऐसे, ठीक है, एक लाइन, दो लाइन, दो लाइन दिया है ना। अब मैं इसको सेव करता हूँ, दो लाइन यहाँ पर देखो आप जनरेट किया है एच वन और एच टू के बीच में, और मैं इस वेब पेज को यहाँ पर रीलोड करता हूँ। आप देखोगे कि यहाँ पर कोई नया लाइन जनरेट नहीं हुआ। हुआ क्या यहाँ पर कोई नया लाइन नहीं हुआ ना जनरेट। तो कई बार तो HTML में डायरेक्टली वेब पेज पे आप लाइन वाइन जनरेट नहीं कर सकते, मतलब यहाँ पे आप कुछ भी करोगे वहाँ शो नहीं होगा, वहाँ पे वही शो होगा जो जो आप टैग से करवाओगे। तो आपको वहाँ पे नई लाइन जनरेट, मतलब वेब पेज पे नया लाइन, एक, एक लाइन जनरेट करने के लिए, एक ब्लैंक लाइन जनरेट करने के लिए भी उसको लाइन ब्रेक कहते हैं एक्चुअली। लाइन ब्रेक जनरेट करने के लिए भी आपको एक टैग की जरूरत पड़ेगी, वो टैग है बी आर टैग. अगर मैं यहाँ पर एक बी आर टैग दे दूँ, बी आर, तो एक लाइन जनरेट हो जाएगी, ठीक है। बी आर टैग देखो कैसे लिखा जाता था पहले, बी आर, आप बोलोगे कि ये तो ओपन हुआ क्लोज नहीं हुआ, तो बी आर टैग भी क्लोज होता है ऐसे, बी आर टैग, ठीक है। देखो आप ये टैग क्या करता है, पहले हम देखते हैं फिर समझते हैं। देखो आप इसने एक लाइन जनरेट कर दिया ना बी आर टैग ने। तो लाइन जन, लाइन ब्रेक जनरेट करने के लिए भी आपको बी आर टैग चाहिए। अब पहले ऐसा इस्तेमाल होता था, लेकिन हम देखा गया कि बी आर टैग के बीच में आप कुछ लिखो उससे कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि बी आर कुछ प्रिंट नहीं करता, वो केवल एक लाइन जनरेट करता है, ब्लैंक लाइन, वो भी वो कुछ प्रिंट नहीं कर सकता। तो इस, इसके ओपनिंग और क्लोजिंग टैग का कोई मतलब ही नहीं था, क्योंकि इसके बीच में कुछ नहीं रखा जा सकता था। तो क्या किया गया, इन दोनों को मर्ज करके ऐसा बना दिया गया बी आर को। देखो ऐसा बी आर लिख के और लास्ट में ये स्लैश लगा दिया, मतलब ये ओपन भी हो गया और क्लोज भी हो गया, ठीक है। तो भी ये सेम फीचर देगा। लेट अस सी, देखो आप ये नया लाइन जनरेट किया, तो ये है बी आर टैग। उसके बाद कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसी टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए हम क्या करेंगे, तो बोल्ड करने के लिए बी टैग है, HTML की बात कर रहा हूं, बी और बी जाहिर सी बात है ये जो ओपनिंग और क्लोजिंग के बीच ही कुछ होगा तभी वो काम करेगा। कॉपी किया यहाँ मैंने, सॉरी कट किया यहाँ से और इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया, तो ये बोल्ड हो जाएगा। हालांकि वो बोल्ड ऑलरेडी है, बट देखते हैं कुछ प्रभाव पड़ता है क्या। इस पे प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि एच पे ऑलरेडी बोल्ड टैग चढ़ा रहता है ना। तो मैं क्या करता हूँ आपको दिखाता हूँ दूसरा एग्जाम्पल। जैसे मैंने इस, इस सब हेडिंग को मिटा देता हूँ और मैं यहाँ पर एक नॉर्मल सा लिखता हूँ इसी को, this is my first web, है ना। आप बोलोगे कि ये बिना टैग के कैसे प्रिंट हुआ था, तो बॉडी के अंदर अगर आप कुछ टेक्स्ट लिख रहे हैं तो वो प्रिंट होगा, text only, new line space ये सब नहीं, केवल टेक्स्ट प्रिंट होगा, ठीक है, ओनली टेक्स्ट। लेकिन उसमें कुछ आप फॉर्मेटिंग नहीं कर पाओगे, हेडिंग वेडिंग नहीं बना सकते, उसके लिए आपको एच वन ही चाहिए। देखो आप ये प्रिंट हुआ, एक नॉर्मल सा प्रिंट हुआ है, लेकिन अगर मैं इसको बी टैग के अंदर डालूं, यहाँ से कट कर रहा हूँ और बी टैग जनरेट कर रहा हूँ और इसके बीच में डालता हूँ, तो बी टैग क्या करेगा, उसको बोल्ड बना देगा। बोल्ड बना दिया ना। उसी तरह आई टैग जो है, आई, इसके अगर मैं दोनों ओर आई टैग लगा दूं, यहाँ से मैं आई का ये वाला हटाता हूँ, इसके आजू बाजू लगाता हूँ, तो क्या करेगा ये, इसको देखिए इटैलिक कर दिया, बोल्ड भी कर दिया ना, बोल्ड इटैलिक दोनों अप्लाइड है। तो ये सारे काम है, इस तरह से HTML डॉक्यूमेंट में फॉर्मेटिंग होता है। तो अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट टैग्स के आपको नाम बता देता हूँ, आप ध्यान रखना। जैसे कि हेडिंग इंसर्ट करने के लिए एच वन है, बोल्ड करने के लिए बी है, आई से इटैलिक हो जाता है, है ना, बी आर से ब्रैक होता है। अगर आपको हॉरिजॉन्टल लाइन इंक्लूड करना है, हॉरिजॉन्टल लाइन चाहिए, एक लाइन ऐसे हॉरिजॉन्टली, तो उसके लिए है एच आर, उसको हॉरिजॉन्टल रूल कहते हैं, एच आर टैग है, एच आर टैग भी ऐसे लिखा जाता है, एच आर टैग है जिसके थ्रू आप हॉरिजॉन्टल लाइन जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। पी टैग है, पी पी टैग पैराग्राफ के लिए, इसके बीच कुछ भी लिखोगे तो वो पैराग्राफ के फॉर्म में प्रिंट होगा, ठीक। उसके बाद एक टैग है यू एल, ये, ये यूएल समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक होता है यूएल, एक होता है ओएल। तो ओएल, पहले ओएल देखते हैं। ओएल है ऑर्डर्ड लिस्ट। तो आपसे अगर पूछे कि ऑर्डर्ड लिस्ट किस टैग के थ्रू बनता है तो ओएल के थ्रू बनेगा। और यूएल किसके थ्रू बनेगा? यूएल से क्या बनेगा? अनऑर्डर्ड लिस्ट। इसमें कोई ऑर्डरिंग नहीं हुई। जैसे आपने एमएस वर्ड वगैरह में देखा होगा, केवल काले डॉट डॉट बन के लिस्ट बन जाता है, ये पहला पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट। और वही लिस्ट एक और ऐसे भी बनता है कि वन टू थ्री लिखा आता है, वन मतलब पहला, दो मतलब टू मतलब दूसरा, ऐसे। तो वही है ऑर्डर्ड और अनऑर्डर्ड। ऑर्डर्ड में क्या होगा, वन टू थ्री या ए बी सी ऐसे लिखा हुआ आएगा। अनऑर्डर्ड में ये A B C one two three लिखा ना आकर कि डॉट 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 आएगा ना। मैं आपको एकदम शॉर्ट में बता के रख रहा हूँ, मैं इसके बहुत डीप में नहीं ले जा रहा हूँ, नहीं तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारा आगे जाना। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट टैग्स हैं जिससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे टेबल जनरेट करने के लिए हम क्या करते हैं HTML में, तो उसके लिए हमारे पास टेबल टैग है, टेबल, टेबल से टेबल जनरेट। लेकिन टेबल के अंदर भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है टेबल हेडर, टी हेड जिसको कहते हैं, ठीक है। टी हेड में टेबल का हेडर जनरेट होता है, जो फर्स्ट लाइन होती है, फर्स्ट वाली रो टू टी हेड से बनता है। उसके बाद बाकी के सारे टी बॉडी मतलब टेबल बॉडी से जनरेट होते हैं। टेबल बॉडी के अंदर हमें एक रो, हर रो जनरेट करता है, हर सॉरी टी कर रहा हूँ, टेबल बॉडी के अंदर हम टी आर यानी कि टेबल रो जनरेट करते हैं, ठीक है। और हर रो के अंदर फिर हम हर रो के अंदर एक टेबल में बहुत सारे रो हो सकते हैं और रो के अंदर फिर टी डी जनरेट करते हैं, टेबल डेटा, ठीक है ना, टेबल डेटा, टेबल डेटा ऐसे। जैसे मैं यहाँ पर लिख दूँ वन और यहाँ फिर से टेबल डेटा लिख दूँ टू और इसी टी रो को कॉपी कर लूँ और यहाँ पे दे देता हूँ थ्री, यहाँ पे दे देता हूँ फोर। आप देखो क्या जनरेट होता है, कंट्रोल एस रिफ्रेश किया, ये देखिए एक टेबल जनरेट हो गया ना ये। तो ये सारी चीज़ें आप HTML में कर सकते हैं जिससे वेब पेज बना सकते हैं।
चलिए एक टैग और हम लोग देखते हैं जिसका नाम है ए टैग। ये बहुत इंपॉर्टेंट टैग है, इसे कहते हैं एंकर। क्या कहते हैं? एंकर। मैं लिख रहा हूँ, आप पढ़िएगा, एंकर। एंकर टैग किस लिए यूज़ किया जाता है? ये यूज़ किया जाता है हाइपर लिंक जनरेट करने के लिए। हाइपर लिंक क्या होता है? जब आप कभी किसी नेट पे ब्राउज़ करते हैं तो बहुत सारे लिंक्स होते हैं, कहीं आप क्लिक करते हैं तो कहीं और पहुंच जाते हैं या उसी पेज के किसी और पार्ट पे पहुंच जाते हैं। ऐसे लिंकिंग को, टेक्स्ट को जब ऐसे लिंक करते हैं एक दूसरे से, इसे कहते हैं हाइपर लिंक। देखो मैं लिख रहा हूँ हाइपर लिंक, आपको याद होगा HTML का फुल फॉर्म भी यही है, हाइपर टेक्स्ट। तो हाइपर लिंक भी होता है जो कहीं और से कनेक्टेड होता है। तो हाइपर लिंक क्रिएट करने के लिए ए टैग का प्रयोग किया जाता है। इसके बीच में अगर मैं कुछ भी लिखूँ तो एक लिंक बन जाएगा, ठीक है। मैं सेव कर रहा हूँ और पेज को रिफ्रेश कर रहा हूँ।
आप देखिए I am link आ गया लिखा हुआ। अब लेकिन ये क्लिक नहीं हो रहा है ना? क्यों नहीं हो रहा है क्लिक? क्योंकि हम, हमें इसको लिंक बनाने के लिए इसको एक एड्रेस देना होगा जहाँ पर ये जाएगा, है ना? मतलब जहाँ क्लिक होने पर ये जहाँ पहुंचेगा वो एड्रेस देना पड़ेगा। वो एड्रेस देने के लिए हम ए टैग में एक एट्रीब्यूट लिखते हैं, एट्रीब्यूट। अभी देखो आप, जब अभी तक हम केवल नॉर्मल टैग का प्रयोग करते रहे हैं, लेकिन टैग के अंदर हम बहुत सारे एट्रीब्यूट्स दे सकते हैं। एट्रीब्यूट्स देने से क्या होता है, वो टैग की फंक्शनैलिटी बढ़ जाती है ना। तो कोई कोई टैग एट्रीब्यूट सपोर्ट करता है, कोई कोई नहीं सपोर्ट करता, और अलग अलग टैग्स अलग अलग टाइप के एट्रीब्यूट सपोर्ट करते हैं। उतना डीप में हमें नहीं जाना है, बस हमें ए को समझना है। तो ए को हाइपर लिंक करने के लिए, तो ए टैग के टेक्स्ट को लिंक करने के लिए एक एट्रीब्यूट यूज़ होता है जिसका नाम है H R E F, hyper reference, है ना। और इसके अंदर आप जो कुछ भी देंगे, जैसे मैंने दिया H T T P S Google dot com, ठीक है। तो क्या होगा, जब भी ये लिंक पे क्लिक होगा ये गूगल डॉट कॉम पे पहुंचेगा। चलिए इसका एग्जांपल देखते हैं। मैंने सेव किया और इसको रिफ्रेश किया, देखिए ये लिंक अलग सा ही बन गया ना, ये लिंक जैसा दिख रहा है। अब इसके ऊपर माउस जा भी रहा है तो हैंड बन रहा है, मतलब ये बता रहा है कि मैं एक लिंक हूँ और मैं इस पर क्लिक करूँगा ये हमें गूगल डॉट कॉम पे ले जाएगा, ठीक है। फिर से मैंने बैक किया, फिर से हम वहीं पहुँच गए। तो आपको समझ में आया होगा। तो ए से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऐसे क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा? पूछा जा सकता है कि HTML में हाइपरलिंक बनाने के लिए किस टैग का यूज़ किया जाता है, तो वो ए टैग होगा। एंकर टैग, कई बार ए न लिख के एंकर लिखा रहता है, तो याद रखना। उसके अलावा ये पूछा जा सकता है कि एंकर टैग में एड्रेस देने के लिए किस एट्रीब्यूट का प्रयोग किया जाता है, तो याद रखना एच आर ई एफ, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो ये कि ओ सॉरी, ये तभी ये ऊपर दिख रहा था, एक सेकेंड, यहाँ पर मैंने गलती से टेबल को डिलीट कर दिया था। ओके, यहाँ पे टेबल एंड नहीं हुआ था, देखा आपने। अगर मैं हम लोग कुछ गलती करते हैं तो स्ट्रक्चर डिफरेंट हो जाता है। देखा आपने, अगर हम लोग कुछ गलती करें तो स्ट्रक्चर डिफरेंट हो जाता है ना। देखना अभी आप स्ट्रक्चर बदल गया होगा, देखो नीचे आया, ठीक है। अब एक चीज़ और आप समझ लो, मान लो मैं एक चीज़ ऐसे लिख रहा हूँ, कमेंट। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि HTML में कमेंट कैसे लिखा जाता है। देखो हर programminglanguage में कमेंट का प्रावधान होता है, मतलब कमेंट लिख सकते हैं। कमेंट से क्या होता है, जो programming कर रहा है, जो डेवलपर है, उसको हेल्प मिलती है समझने में कि ये क्या लिखा हुआ है, क्यों लिखा हुआ है ना। तो कमेंट लिखने के लिए HTML कैसे प्रयोग किया जाता है, HTML में देखो कमेंट कैसे लिखा जाता है। ये राइट एंगल खोला, उसके बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लिखा जो शिफ्ट वन से आता है, उसके बाद दो डैश दिया, अब ये कमेंट बन गया। अब ये जहाँ तक लिखते जाओगे आप सब कमेंट बन गया। देखो सबका कलर ग्रीन हो गया, मतलब ये कमेंट है। और कमेंट को एंड कैसे करते हैं, दो डैश और फिर लेफ्ट एंगल, तो ये वाला पार्ट कमेंट हो गया है। इसके अंदर जो कुछ भी यहाँ से यहाँ तक देखो, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ ये वाला पार्ट, इसके बीच में अब जो कुछ भी लिखोगे वो कमेंट ही हो जाएगा, वो एग्जीक्यूट नहीं होगा। ठीक है, देखते हैं हम, ये हमारे पेज पे नहीं आना चाहिए। रिफ्रेश किया मैंने, नहीं आया, तो ये कमेंट है। तो हमने बहुत सारे टैग्स देख लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आ सकता है, इसको आप दिमाग में डाल लेंगे।
आप, ठीक है। तो आ, जो मैंने लिस्ट दिया है उस, उसके आप जो टैग्स हैं उसको एक बार नज़र मार लीजिएगा, उससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और ये मैंने कुछ Basic tags के आपको इस्तेमाल बता दिए हैं, ठीक है। और जब हम क्वेश्चंस करेंगे तब अगर कुछ इस तरीके के टैग आए तो मैं आपको उसको, उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। फिलहाल के लिए इतना ही। HTML में बस आपको इतना ही देखना है, इससे ज़्यादा देखने से कोई मतलब नहीं है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम एक और programminglanguage के बारे में बात करेंगे, थोड़ा सा उसके बारे में समझेंगे। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और इस वीडियो को Like करिए, शेयर करिए ताकि बहुत सारे लोग इससे कुछ सीख पाएँ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। Thank you.